हे गईज वोट्सब दुसेका सौगात है आज सभी का एक और नव वीडियो में दूस्तों आज किसी वीडियो मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने इंस्टागाम एकाउंट को पर्मानेंटिली डिलीट कैसे कर सकते हो गैज जैसे कि मैं आपको बता दो इस समय अपडेट आ चुका है नया तो चली चलते हैं मोबाइल के स्कीन पर और आपको बताते हैं ओके तो वीडियो को लास्ट तक देखेगा और चैनल पर नहीं हो तो प्लीज सब्सक्राइब करने वाला हूं ओके तो सिंपली आपको क्या करना है कि यहां पर ठीडॉट पर क्लिक कर देना है जैसे आप ठीडॉट पर क्लिक करोगे उसके बाद यहां पर सेटिंग में जाने के बाद यहां पर आपको क्लिक करना है हेल्प में ओके तो हेल्प पर जैसे आप क्लिक करोगे देन उसके बाद तूरंत आपको हेल्प सेंटर पर गिलिक कर देना है हेल्प सेंटर पर आप जैसे क्लिक करोगे, उसके बाद यहां पर आपको three dots पर click कर देना है, उपर देखिए जहां पर search वालाब मिलता है, आपसनल उसके बगल में दिख रहा है, तो इस पर आप जैसे क्लिक करोगे, उसके बाद यहांपर manage your account, तो यहांपर आपको select इसके बाद यहां पर बी कुछ समझाया गया है, लेकिन यहां पर भी कोई लिंक नहीं है। देन अभी हम नीचे करते हैं Instagram.com from a computer, Instagram.com from a mobile browser and Instagram app or iPhone अगर हम यहाँ पर instagram.com फ्रॉम एक computer पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर login instagram.com बांगता है दिन अगर हम mobile browser पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर instagram.com यहाँ भी लिखा हुआ है और यहाँ पर instagram app और iPhone पर क्लिक करते हैं तो यहाँ भी वही लिखा हुआ है तो यहाँ पर कहीं भी delete वाला option नहीं सूख कर रहा है यानि कि आप update हो गया अब अलग तरीके से आप delete कर सकते हैं मरलब यह थोड़ा confusion कर दिया है आप लोगों को तो इसके लिए आपको करना क्या पड़ेगा कि जैसे आप यहाँ पर देखी यह वाला पर click करोगे arrow जहाँ पर temporary deactivate your Instagram account लिखा हुआ है इस arrow पर जैसे आप click करोगे न उसके बाद देखी नीचे आपको देखनों को मिलता है note delete your Instagram account तो simply आपको यहाँ पर click कर देना है तो यहाँ पर जैसे आप click करोगे यहाँ पर भी आपको कोई भी link नहीं मिलेगा कि आप delete कर सकते हैं अपने Instagram account को यहाँ पर वही सो कर रहा है temporary deactivate your account लेकिन हमें deactivate थोड़ी नहीं करना है delete करना है तो आपको करना क्या पड़ेगा कि यार वो option देख जाए delete your account temporary हम delete कैसे करें तो यहाँ पर देखिए उपर लिखा हुआ है indirect app help ठीक है तो यहाँ पर उपर क्लिक कर देना है इस पर तो यहाँ पर जैसे आप क्लिक करोगे उसके बाद यहाँ पर mobile browser help पर आपको select कर लेना है जैसे आप यहाँ पर select करोगे देन उसके बाद यहाँ पर आपको थोड़ा सा नीचे आना है और यहाँ पर देखिए instagram.com from a mobile browser वाले arrow पर क्लिक कर देना है जैसे आप इस arrow पर क्लिक करोगे देखिए आपके सामने सो कर दिया गया है delete your account आ गया ना भाई देख लो इतना confusion किया फिर जाकर दिखा इसमें तो यहाँ पर simply आपको क्लिक कर देना है जैसे आप क्लिक करोगे उसके बाद जो आपने ID लोग इन की है वो आपके सामने आ जा password है उसको फिल कर देना है ओके तो चलिए मैं password फिल कर देता हूं देन आपको दिखा देता हूं ठीक है तो यहाँ पर आपको delete वाले पर क्लिक कर देना है जैसे आप करोगे उसके बाद OK पर क्लिक कर देना है उसके बाद आपका जो Instagram account है वो temporary delete हो जाएगा तो यहाँ पर देश सते हमारा जो account है वो logout हो चुका है तो यहाँ पर देखिए automatic error आ गया और account भी logout हो चुका क्योंकि हमने delete कर लिया temporary तो आज के बस इतना ही वीडियो चलेगे तो लाइक करें चैनल पर नहीं हो तो फ्लीज सब्सक्रिब कर लिजेगा था इंक्यू सो मच पर आज निस वीडियो